Hello friends, welcome back new video. मैं बनाने जा रही हूँ गाइस बरगद, गेहूँ के आटे के बरगद। तो बनाने के लिए गाइस सबसे पहले क्या करेंगे, कटोरे में पानी ले लेंगे और पानी में डालेंगे गुड़ और चीनी। तो इसका घोल बना लेंगे। तो इसको गुड़ अगर गुनगुने पानी में डालेंगे तो जल्दी ही पिघल जाएगी। और इसमें कॉल चाहे तो लगा लें और ठंडा कर लें, बिल्कुल ठंडा कर लीजिएगा तभी आटे में डालिएगा। तो अब मैं रख देती हूँ एक घंटे के लिए भीगने के लिए। तो गैस ये अब इसको गैस को ऑफ़ कर दिया है और मैंने आटा लिया है, इसको छलनी से छान लिया है। तो मैं पूड़ी और बरगद बनाऊँगी। तो पूड़ी का आटा इस तरीके से जो टाइट डो तैयार कर लेंगे। इस तरीके से पूड़ी का मैंने परफेक्ट डो अपने अकॉर्डिंग आप तैयार कर सकते हैं, जितना आपको अवेलेबल समझें। तो इस तरीके से लीजिए पूड़ी का डो तैयार कर लिया है। अब बनाएँगे बरगद गेहूँ के आटे के। तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और स्वादिष्ट बनते हैं गैस। इस तरीके से आटे को मैंने ले लिया है डेढ़ कटोरा समथिंग। तो इसमें डालेंगे इलायची। तो इलायची को फोड़ लेंगे और छिलके हटा देंगे। चाहे तो आपके पास पाउडर हो तो पाउडर भी डाल लीजिएगा, मेरे पास अवेलेबल नहीं है तो मैंने इलायची को फोड़ कर उसके दाने जो हैं वो मैंने इसमें आटे में डाल दिए हैं। इस तरीके से छिलके जो हैं आप चाय बनाइएगा उसमें डाल दीजिएगा। इसमें डालेंगे तीन बड़े चम्मच, थोड़े छोटे चम्मच ऑयल। ऑयल से मोन से बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और करारे बनते हैं। तो जो मैंने घोल तैयार किया था बरगद बनाने के लिए, तो ये घोल परफेक्ट घुल गया है। तो इस आटे में डालकर इसका डो जैसा पूड़ी का डो तैयार करते हैं, थोड़ा टाइट, रोटी का थोड़ा ढीला होता है और पराठे का भी ढीला होता है और बरगद का थोड़ा टाइट रखना है, ज़्यादा टाइट नहीं, जैसे पूड़ी का डो तैयार करते हैं वैसे ही मैं इसको डो तैयार कर लेंगे। आपको अगर पानी की ज़रूरत पड़ रही है तो थोड़ा पानी लगा सकते हैं, वरना पानी की कोई ज़रूरत नहीं है। तो लीजिए डो परफेक्ट तैयार हो गया है, इस तरीके से बना लेंगे। तो इसको पंद्रह मिनट के लिए रख देंगे सेट करने के लिए और पंद्रह मिनट बाद इसको फिर से ठीक कर लेंगे। इस तरीके से आप देख सकते हैं कि डो इस तरीके से तैयार कर लेंगे। तो लीजिए इस तरीके से डो तैयार हो गया है। आप सभी को गैस वट सावित्री व्रत की बहुत बहुत शुभकामनाएँ। और ये है पूड़ी के लिए डो तैयार कर लिया है और आप सभी को वट सावित्री व्रत बहुत मंगलमय हो और फिर अगले साल जल्दी जल्दी आए और फिर आप इसी तरीके से बनाएँ। तो गैस मैं यही शुभकामना आप सभी को देती हूँ। इस तरीके से थोड़ी लोई तोड़कर इस तरीके से गोल गोल बना लेंगे, जैसे छोटा आड़ू होता है इस तरीके से। तो लड्डू बना लिए गाइस, आप लड्डू समझिएगा। तो गोल गोल छोटे छोटे आप लड्डू बना लीजिए। तो इसको गाइस बरगद बोलते हैं, जैसे रसगुल्ले की तरीके। तो गैस मैंने इस तरीके से सारे आटे के बरगद बनाकर तैयार कर लिए हैं। अब गैस को ऑन करेंगे, इसमें डालेंगे ऑयल, ये गर्म हो चुका है। जैसे ही परफेक्ट गर्म हो जाए तो इसमें बरगद जो बनाए हैं वो इसमें ऐड कर देंगे। तो इसमें सब चाहे तो आप थोड़ा थोड़ा कर कर बना सकते हैं। तो मैंने तो थोड़े थोड़े करके इसमें अच्छे से तल लेंगे।
तो जब गुलाबी हो जाएगा तभी आप इसको निकालिएगा और इस तरीके से इसको जब है गैस को हाई फ्लेम पर कर देंगे और अब आप देख रहे हैं कि ऑयल में बुलबुले आ गए हैं। तो मैंने बर्गर जितने बनाए थे बर्गर तो मैंने सारे ही डाल दिए हैं। तो एक से फ्लेवर आँच मिलेगी तो एक से परफेक्ट बनकर तैयार होंगे। अगर आपको और ज़्यादा बनाना है तो आप और ले लीजिएगा अपने अकॉर्डिंग, जिस हिसाब से आप बनाना चाहें। तो इसको इस तरीके से बीच बीच में चलाते रहेंगे। तो इस तरीके से जब चलाएँगे तो ध्यान दीजिएगा करछली ना लगे ताकि ये बरगद बीच से अलग ना हो जाए। मोइन की क्वांटिटी बिल्कुल परफेक्ट रखनी है। अगर आप ज़्यादा डाल देंगे तो ये फैल जाएँगे और ये फट जाएँगे बीच से। तो आप देख सकते हैं कि बड़ी सावधानी से बनाना है इसको। और जो गैस की जो आँच जो बनानी है तो उसका बिल्कुल परफेक्ट रखना है और ना ज़्यादा तेज़ हो, ना ज़्यादा धीमी हो। मैंने पहले हाई फ्लेम पर किया था और फिर लो फ्लेम पर। तो लीजिए गुलाबी हो गया, सब एक से बनकर तैयार हो गए ऐसा लग रहा है कि जैसे रसगुल्ले बनकर तैयार हो गए हैं। तो एक एक करके इस तरीके से कच्ची से निकाल लेंगे। तो लीजिए, बरगद बनकर तैयार हो गए हैं गाइस। अब पूजा करने के लिए आप इस तरीके से गेहूँ के आटे के बरगद बना सकते हैं और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी खाने में लगते हैं, बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगते हैं। आप मेरी वीडियो कौन सी जगह से देख रहे हैं, किस शहर से देख रहे हैं गाइस, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो शेयर कीजिएगा। तो गाइस बरगद बनकर तैयार हो गए हैं। तो इस तरीके से आप बना सकते हैं और वट सावित्री व्रत की पूजा आप कीजिएगा और इस तरीके से आप परफेक्ट बना सकते हैं। तो लीजिए बनकर तैयार हो गए हैं। अब चलते हैं पूड़ी बनाते हैं। तो पूड़ी बनाने के लिए जो मैंने पूड़ी का डो तैयार किया था थोड़ा टाइट रखा है और इसको इस तरीके से चका बेलन ले लेंगे और पूड़ी जो है पूजा के लिए मैं बना रही हूँ तो छोटी बनानी है। तो गाइस अगर आप देख रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिएगा। और इस तरीके से आप लोगों के सपोर्ट से मेरा चैनल मोनेटाइज हो गया है और जब अर्निंग आएगी तो मैं ब्लॉग डालूँगी और सिल्वर प्ले बटन आएगा तो भी मैं ब्लॉग डालूँगी। तो इस तरीके से गोल गोल पूड़ी बनाकर तैयार कर लेंगे। कमेंट में बताइएगा अगर आपको चैनल के बारे में अगर आपको कुछ जानकारी चाहिए हो तो अवश्य बताइएगा, मैं पूरी जानकारी देने की कोशिश करूँगी। इस तरीके से छोटी छोटी पूड़ियाँ बना ली हैं पूजा के लिए। तो वट सावित्री व्रत में बारह पूड़ियाँ बनती हैं और बारह का होता है ये बरगद बारह तो ये बारह हर चीज़ बारह होती है। तो बारह पूड़ियाँ बनानी है छोटी छोटी क्योंकि पर अमावस्या बारह तो इसमें वट सावित्री व्रत में बारह का आंकड़ा होता है। तो इस तरीके से मैंने चार गौर के लिए बनाई है छोटी छोटी और बारह पूजा के लिए बनाई है। तो पूजा वाली थोड़ी सी बड़ी बना ली है, गौर की थोड़ी छोटी बना ली है। इस तरीके से गैस गौर के लिए और पूजा, बरगद की पूजा में आप इस तरीके से बना सकते हैं। तो गैस आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी कमेंट में बताइएगा और आप इस तरीके से पूड़ी बना सकते हैं और बहुत ही जल्दी पूड़ी बन जाती है और आप खाइएगा और सर्व कीजिएगा और पहले तो पूजा कीजिएगा। तो इस तरीके से पूजा की थाली तैयार करते हैं बरगद की पर अमावस में। तो मैं चने जो होते हैं वो भिगो लिए जाते हैं रात में और ये चावल का ऐपन बनाया जाता है। तो इसको चावल को भिगो कर मैंने सिलबट्टे से पीसा है और इसमें थोड़ी सी हल्दी मिला ली है। तो ये पीला ऐपन हो गया है तो इसको ऐपन बोलते हैं। तो गैस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। हैप्पी वट सावित्री व्रत आप सभी को।